हेलो दोस्तों तो एक बार फिर से आपका स्वागत है CLC के डिजिटल प्लेटफोर्म पे माइसेलफ आर्शी दहीवाल टीम केमेस्ट्री CLC सी कर तो आज का जो टोपिक है लास्ट टोपिक में हमने डिसकस किया था जी ओ सी जनरल ओर्गेनिक केमेस्ट्री का और आज का जो टोपिक है वो है हाइड्रोकार्बन 11th क्लास का टोपिक है हाइड्रोकार्बन इससे भी बहुत ज्यादा बल्क में क्यूशन आये हैं जैसे मैंने पेपर को अब्जर्व किया है हम ले रहे हैं 2019-2021 तक जितने अटेम्ड होया है उन सभी के पेपर्स को हमने रिजोल्व किया है उन से जो हाइड्रोकार्बन के क्यूशन आये हैं उनको हमने से यहां पे सेलेक्ट किया है तो टोटल 39 क्यूशन हाइड्रोकार्बन से आये हुए है तो एक बहुत इंपोटेंट टोपिक है कुलम मेचिंग का पहला क्यूसन है और आप क्यूसन सापकी स्क्रीन पर है नजरा रहा है देखिए कि मेच लीष्ट फरस्ट विट लिष्ट शेकिन इधर आपको कैमिकल्स दिये हुए है पस्ट लिष्ट कुछ केमिकल्स दिये हैं और सेज़न लिष्ट पर दिये हैं उनका क depression केसे कर सकते हैं या constituent क्या है या वो किसी का constituent है क्या यह सब चीजे यहां पर आपको दी हुई हुई है है कितो किष्टन करते हैं दर सबसे पहले दिया है एल्कोहली potassium hydroxide है त्सक्रों मतलब एल्क्षछल कह के को है आपको सबसे पहला region दिया हुआ है तो आपको पता है ना कि CH3 CH2 और यह हैलोजन यहाँ पर लगावा है यह CH2H और यहाँ पर मैं alcoholic के वच डालता हूँ तो HX बाहर होता है तो यह alpha है यह beta है beta hydrogen बाहर होती है E2 mechanism होती है और यह बनता है CH2 CH2 इसको हम बोलते हैं beta elimination क्योंकि किसी small compound का elimination हुआ है तो यह reaction है elimination अब यही reaction आप ध्यान रखना aqueous KOH से करवाते हो तो यह OH supply करता है और बनता है CH3 CH2 OH यह है substitution reaction ठीक है alcoholic KOH dehydrogenation करता है HX को बाहर निकालता है हेलोजन के respect में beta hydrogen को remove करता है और एकवस के हेलोजन के सब्सक्राइब करता है तो वो substitution reaction है और elimination वाली reaction जहां beta elimination हो रहा है वो dehydrogenation का example है तो यहाँ alcoholic potassium hydroxide क्या ऐसा कहीं किया हुआ है क्या obtained by addition reaction used for beta elimination reaction इसमें यूज होता है इसका तो definitely इसका फैड़ आएगा फिर PD BSO4 you know PD BSO4 किसका constituent है किसका part है this is Lindlar catalyst सभी को constituent हो गया PD BSO4 किसका Lindlar catalyst का Lindlar catalyst का constituent हो गया किलियर यहां तक हो पूली समझ में आ गया हो कि Lindlar catalyst क्या करता है Lindlar यह बता दू मैं Alkyne का reduction करता है किसमें Cys Alkyne में 2H का addition होता है Cyn addition Alkyne को reduce करता है Cys Alkyne में तो इसका मतलब यह वाला है Lindlar catalyst पिर है Benzene Hexacloride BHC Benzene Hexacloride इसके बारे में बहुत interesting है तो वो क्या interesting factor है वो देखें Benzene Hexacloride किसको बोलते हैं Benzene Hexacloride पहले तो यह देखें क्योंकि यह भी बहुत important है Benzene की reaction Cl2 से ultraviolet radiation की presence में करवाता हूँ तो reaction होती है pre radical addition reaction FRA का मतलब है pre radical addition reaction और सभी double bond पे Cl जूर जाता है Cl, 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 Cl और Cl तो इस compound का नाम है Benzene का Hexacloride इसका नाम है BHC या इसको हम linden भी बोल सकते हैं या फिर मैं इसको बोलता हूँ game exam भी बोल सकते हैं यह सारी information ध्यान रखें फोर्मुला हो गया C6H6Cl6 Benzene से हम इसको 10 करते हैं by pre radical addition reaction से इसका नाम है BHC Benzene का Hexacloride देखो बड़ा interesting सी चीज आ रही है कि इस structure में Benzene नहीं है बट इसके नाम में Benzene आया है इसके थोड़ा सा ध्यान रखें Benzene का Hexacloride इसका यह Hexacloride है और यह strong insectide भी होता है आगे बाद साजम इंसेक्टाइड के रूप में यूज में लेते हैं टोटल इसके 9 isomer बनते हैं जिसमें 8 geometrical होता है एक optical isomer होता है यह सारी information इसके regarding पूछ सकता है advance में पूछ सकता है तो यहां BHC हम obtained by addition reaction कौन सी addition reaction है प्री-radical addition reaction तो इसमें आएगा है अगर यह तीन को मिला लिया ना अभी यह जो remaining है उसमें जाएगा definitely और polyacetylene यह जाएगा इसमें electrode in batteries NCRT में polyacetylene की reaction लिकी है polymerization एलकाइन वाले chapter में जाओगे hydrocarbon एलकाइन में जाओगे उसमें reaction है polyisomerism ठीक है यह polarization reaction है एलकाइन की polarization reaction है उसमें polarization एलकाइन से जो बनती है एलकाइन से जो बनती हो होती है polyacetylene उसका use हम कहां करते है थिन फिलम of polyacetylene तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ thin film of polyacetylene used in used as electrode in batteries यह वाला आजाएगा तो यह एक simple सा क्यूसन है और इसके base में हम जाएंगे तो D में अपने पास पस्ट आया है D में पस्ट के वल इसी में दिया हुआ है यह option set हो जाएगा अपना A में 3 आ गया B में 4 आ गया C 4 इस correct answer बहतरिन क्यूसन कितनी चीज़े इस क्यूसन में पूची वही है लिंडलार के टिलिस्ट क्या होता है बेंजीन एक्जा क्लोराइड क्या होता है बेटा एलिमनेशन किसको बोलते हैं पोली एसीटाइलीन का यूज क्या है ये सब NCRT से पूरा क्यूसन बिलोंग कर रहा है नेक्स्ट क्यूसन नेक्स्ट क्यूसन देखें ये गिवन शोड़ी ये वला सेगंड क्यूसन ये है अलकलाइन के मनोफोर अब मैं इसके बारे में देखूँ इससे रिगार्डिंग भी काप्य क्यूसन नहीं है यदि आपके पास बेंजीन में यहां कोई कार्बन है और यहां कोई कार्बन है इसका के मनोफोर के साथ रीक्शन करवाता हूँ इन बेसिक मीडियम ठीक है तो ये भी COH में करणोट हो जाता है ये भी COH में करणोट है बले ही कितना ही बड़ा कार्बन हो कितनी ही बड़ी कार्बन की चेन हो बट कंडिशन यह है कि यहां H परजेंट होना चाहिए कार्बन के साथ तो यहां पे देखो अलकलाइन के मनोफोर क्या करेगा इस पे तो कोई क्योंकि यह तो खुद बेस है यह भी बेस है तो यह वाला तो नोन रियक्टिव पार्ट है बट यह वाला CH3 ऑक्सिडाइजड इन COH तो यहां पहले क्या होगा ना पहले अलकलाइन के मनोफोर दिया है basic medium में तो पहले ये बनेगा O, C, H3 C, O और ये minus, क्योंकि basic medium में acid salt form में रहेगा बट उसके बाद H plus दिया हुआ है तो वो H plus यहां आ जाके इसको किस में convert कर देगा CO, H में convert कर देगा ऐसा option धूनने जाओगे तो third आपको मिल जाएगा मतलब इसका answer हो जाएगा third next ये भी NCRT से क्यूशन है given below are two statement two statement दिये है two methyl butane on oxidation with two methyl butane to all तो देखो, three degree alkane only three degree alkane oxidized with chemonophore and give alcohol और क्या देता है alcohol देता है तो इसकी इस texture बनाऊँ में two methyl butane CH3, CH CH3 और ये CH3 ठीक है अब ये three degree alkane हो गया three degree carbon है इसमें इसलिए three degree alkane हो गया इसकी reaction chemonophore से करवाऊंगा तो यहाँ बनेगा CH3, CH3 और CH3 और ये OH अभी कित्य डिगरी alkohol बना three degree alkohol तो two methyl butane on oxidation with chemonophore two methyl butane, two oil तो इसका नाम लिखेंगे हम तो one, two, three two methyl, two butanol तो ये statement एकदम सही है correct statement है ठीक है, नीचे वाले में क्या बोल रहा है N-alkane can be easily oxidized to corresponding alcohol chemonophore में ने लिखा only three degree N-alkane मतलब ये वाली do not undergoes oxidation with chemonophore इनका chemonophore के साथ क्या नहीं होता है oxidation नहीं होता है तो ये statement ये बोल रहा है alcohol देगा, ये तो सही है मैं बोल रहा हूँ नहीं देगा ये statement क्या हो गया, wrong हो गया तो इस base पे answer देने जाएंगे अपन तो two methyl butane ये हिंदी हो गया इसका, statement first true है बट statement second क्या है, false है तो answer जाएगा, वो जाएगा second next ये ये भी बहुती veteran question है, choose the correct statement regarding the formation of carbo-cretine अब यहाँ देखो ये alkin है ठीक है, और alkin ये छोट-छोटी चीज़े ध्यान रखें, alkin give electrophilic addition reaction alkin कौन सी reaction देती है electrophilic addition reaction देती है और HBR है, तो यहाँ पे इस double bond पे क्या होने वाला है addition होने वाला है, तो reaction में carbo-cretine बनता है, तो electron किस side rotate होंगे CH3 CH double bond CH CH3 CH2 CH double bond CH2 मेरे पास यहाँ दो वे हैं कि HBR में से पहले कौन attack करेगा H plus attack करेगा तो अगर मैं electron इधर गुमाता हूं और यह H plus यहाँ जाता है एक possibility डूसरी possibility यह H plus है और यह HBR से आया है और इधर गुमाऊं तो positive यहाँ इस पह H plus चला जाएगा negative C पह है तो दो possibility है नीचे वाली possibility में क्या बन रहा है CH3 CH2 CH positive sorry CH2 और CH2 positive उपर वाली condition में क्या बन रहा है देखें इधर H आ गया CH3 CH2 CH positive और यह CH3 stable carbocation है इसके पास 5 alpha hydrogen है और इसके पास के वाल 2 alpha hydrogen है यह वाला less stable है और यह वाला more stable है यह वाला more stable है अब हमें क्या पूच्छा हुआ है कि choose the correct statement regarding the formation of carbocation A and B given ठीक है एक बार यह बना BR- side में रहा गया यह वाला क्या है यह वाला more stable है और यह वाला क्या है यह वाला less stable है कार्बोकेटाइन A is more stable and formed relatively at faster rate more stable carbocation जो है वो more faster बनेगा जल्दी बनेगा अगर carbocation stable हो रहा है तो वो जल्दी बनेगा stable carbocation जल्दी बनेगा यह concept है आप समझेंगे इसको carbocation A is more stable तो यह तो यहीं गलत हो गया कि carbocation A ज्यादा stable नहीं है carbocation B is more stable यह सही है carbocation A is more stable यह यहाँ गलत हो गया carbocation B तो यह first और third तो यह से चले गए अब carbocation B is more stable and formed relatively at faster rate definitely क्योंकि stable बन रहा है तो फास्ट बनेगा fourth है carbocation B is more stable and formed relatively at slow rate जे ना slow rate नहीं बनेगा इस्टेबल है तो फास्टेट बनेगा तो ये भी गलत हो गया और इस बेस पे आंसर जाएगा बुजाएगा सेकिन ठीक है चलो नेक्स्ट बात करता है ये भी वही सेम क्यूशन सेम क्यूशन का एक एक इसट यहां लगा है वही HBR, Elkin है, Double Bond है तो यहां भी कौंची रिएक्शन होनी है यह कौंची रिएक्शन होगी Electrophilic addition तो देखू क्या रिएक्शन होगी ये Elkin दी हुई है और यहां पे आपको CH दिल दिया हुए सबसे पहले H पलस अ unterstüt करेगा यहां से हाँ और यह H, H+, कहां से आया क्योंकि यह आपको HBR दिया हुआ है, CCL4 क्या है यह solvent है, नॉन पोलर है तो इसका कोई पंक्शन नहीं है, तो यहां पे यह बना ठीक है, अब इसके बाद यह जो कार्बोकेटन बना है इस क्यूशन को हम थोड़ा सा सही बैसे लेके जाते हैं यहां पे अब क्या होगा 1, 2 methyl shift और यहां से यह methyl क्या हो जाएगा shift हो जाएगा, rearrangement of कार्बोकेटन और फाइनली बन जाएगा यह वाला शोड़ी, यहां नहीं आएगा यह बन जाएगा अब आप यह देखो इसके पास थे 3 alpha hydrogen इसके पास कितने होगे alpha, alpha, alpha यहां पे 1, 2, 3, 2, 5 alpha hydrogen तो rearrangement हो जाएगा इसके बाद यहां पे कौन अटिक कर जाएगा BR- क्या यह वाला बन जाएगा तो simple electrophilic addition reaction में पहले electrophile attack करता है कार्बोकेटन बनता है यदि उस कार्बोकेटन में rearrangement की possibility है और ज्यादा stable हो सकता है तो rearrangement कराओगे 1, 2 position से उसके बाद उस पे nucleophile attack करता है तो यहां BR- attack कर रहा है तो answer क्या जाएगा 4, 3, correct answer ठीक है next देखे यह simple सा है ठीक है आपको identify the reagent A कि इससे यह बनाना है तो यहां देखें कि यह वाला है H है H है यह भी कौन सी position है allylic position है और यह भी है allylic position ठीक है और हम यहां यह देख रहे हैं कि इस H को replace किया है CL से इस H को भी replace किया है CL से double bond पे reaction नहीं करवाई मतलब इसको क्या दखा है non-reactive ठीक है at allylic position allylic position substitution reaction substitution reaction occur allylic position पे कौन सी reaction होती है substitution reaction होती है क्योंकि यह SP3 है और SP3 carbon hydrogen ठीक है characteristics reaction इसकी जो characteristics reaction है ना वो है प्री रेडिकल substitution प्री रेडिकल substitution substitution रेडिक्शन तो क्या ऐसा reagent कहीं नज़रा रहा है जो प्री रेडिकल substitution दे रहा है यह देखो CL2 और new light double bond पे तो reaction करवाई नहीं ना substitution reaction करवानी है तो यह फ्री रेडिकल substitution reaction से हो जाएगा CL2 light तो दोनों एलायलिक पोशन पे CL supply हो जाएगा सिंस हमें यहां कोई reagent दियावानी कि कितना यूज में लेना है तो हमें यह तो पोशन पे रेक्शन करवानी है तो मैंने बोला 8 अलायलिक पोशन substitution reaction ना कर और वो भी substitution भी कौन सी फ्री रेडिकल substitution reaction ना कर तो यह SP3 carbon hydrogen bond की characteristic reaction कौन सी होती है फ्री रेडिकल substitution reaction होती है तो फ्री रेडिकल हेलोजीनेशन से यह वाला में replace कर दूँगा तो answer क्या जाएगा इसका fourth is correct answer next यह भी एक बहुत ही बहतरिन क्यूशन है an unsaturated hydrocarbon ax कोई hydrocarbon है ax और इसमें unsaturation है unsaturation का मतलब क्या होगा carbon carbon multiple bond इसका मतलब यह हुआ ठीक है यह वाला compound दिया हुआ है इसका करवाया है warmed ogenolysis ox ogenolysis ठीक है तो इससे बना A फिर compound A when warmed with ammonical silver nitrate ag-no-3 plus NH4OH नाम है इसका tolerance reagent तो क्या बोल रहा है ए ब्राइट silver mirror along the side of the test tube test tube जो है उसकी side पे यहाँ पे इसकी side पे आपको यहाँ पे silver mirror बनती है कैसे पकड़ में आएगी reaction ogenolysis का पता है कि carbonil compound बनने वाला है double bone को तोड़ना है triple bone को तोड़ना है बट यहाँ थोड़ा सा आप यह देखें कि tolerance reagent और यहाँ पे silver mirror बनती है ag की तो यह वाली जो reaction है ना यहाँ से यहाँ reaction है ना यह वाली है tolerance test यह tolerance test है ठीक है यहाँ पिर मैं बोल दूँ silver mirror test यहाँ पिर मैं बोल दूँ इसको silver mirror test तो एक क्या है tolerance reagent किसको reduce करता है ag plus में है और यहाँ ag में गया है तो tolerance reagent किसको reduce करता है tolerance reagent reduce करता है aldehyde को मतलब a have co h group a के पास क्या है co h group है ldi hyd group है तब ही यह reaction आगे जाएगी तो हमें एक का पता लग गया कि a में क्या है co इसमें क्या है multiple bond और यह जो test tube पे uncituration hydrocarbon क्या है यह क्या किसकी mirror image बन रही है ag कि किस पे surface o पे test tube पे यहाँ पे silver mirror आपको mirror सा नजर आने लग जाएगा यहाँ पे deposit हो जाएगी ag की ppt और यह mirror सा नजर आने लग जाएगा अब हम एक की को लगाते हैं कि कौन सा set होगा मिटाओं कहां नहीं समझे मागी चलो अब मैंने बोला कि एमी क्या है LDID group है इसका ogenolysis करवाओंगी zinc H2O तो इसका ogenolysis होगा CH3CO COCH3 क्या ketoni group है LDID group है ना यह ketone है तो यह वाला तो नहीं हो सकता इसका करवाओंगा ozone zinc H2 यहां से oxygen oxygen तो उधर भी बना CH3COCH3 और इधर भी बना CH3COCH3 क्लियर उधर भी बन गया और इधर भी बन गया अब यहां इधर भी ketone इधर भी ketone दोनों तरब ketone बन गया है तो यह भी नहीं होगा अब इसका करवाता हूँ zinc zinc H2O यह और जोनों लाइसिस रेक्षन है तो देखो मैंने पूरा oxygen oxygen जोड़ार दो बोंड को तोड़ा था इसमें पूरे को नहीं तोड़ा यहां भी दो बोंड oxygen oxygen तो इधर तो बनेगा COH इधर बनेगा CO O और यह CH2 CH3 क्या इसमें यह LDID ग्रूप है क्या तो compound X यह वाला है और compound A यह वाला है इसको करवोंगा तो यहां से टूटेगा oxygen oxygen तो दोनों ही त्रव क्या बन गया उधर भी ketone बन गया और इधर भी क्या बन गया ketone बन गया तो यह भी नहीं हो सकता तो finally हमें यह पता लग गया कि जो X compound है वो यह वाला है थरड वाला जिसके तो ओजोनोलाइसिस से LDID group generate हो रहा है तो बाकी सबको तो खतम करें इसी पर बात करें हम अब इसी को explain कर देता हूँ तो यह H C triple bond C और यह CH2 CH3 यह X है आपने करवाया ओजोनोलाइसिस ठीक है यह बनेगा H C O C O CH2 CH3 अब आपने डाला तोलेंस रिएजेंट तो यह तोलेंस रिएजेंट था A G NO3 प्लस NH4 OH या फिर एसे भी दिखाया जा सकता है A G NH3 का whole twice और यह प्लस तो A G इसमें किसमें है प्लस 1 में है न वो oxidize होगा C O H में जाएगा C O C H 2 C H 3 बना और यह reduce होगा 2 A G और इसी को बोलते है Silver Mirror यह deposit होजाएगा टेस्ट ट्यूब पे तो answer होजाएगा होजाएगा थैड़ थोड़ा सा fast चलना पढ़ रहा है क्योंकि cushions बहुत है ज्यादा लंबा वीडियो बनेगा तो मुझे पता है आप बिल्कुल पसंद नहीं करोगे next यह same question जो अभी हमने पीछे बढ़ा था कि आपको इस CS3 को COH में convert करना है तो यहाँ एक क्या है oxidizing agent पीछे करवाया है और वो भी क्या है alkaline, kemonophore, H+, पीछे इसका question करवाया है एक बार उसने क्या पूचा यहाँ kemonophore देखे product पूचा, अब product देखे reagent पूच लिया question तो same ही था ओके, next यह देखो the product A and B formed in the below reaction, इस reaction में product A और B क्या होंगे तो देखो यहाँ पे यह alcohol है alcohol is is unstable in acidic medium and form oxonium iron तो यह alcohol है lone pair है, यह acid है अपना एच देतेगा तो क्या बनेगा CH3 O H और यह positive इसका नाम है oxonium iron अब यह living group बहार होगा H2O बहार निकलेगा क्या बन जाएगा CH3 और यह positive carbocrit है यह reaction है, यहाँ H2O बहार होगा elimination reaction है कौन सी E1 वाय कार्बोकेटैन होती है अब आपके पास कार्बोकेटैन बन गया तो देखो कि क्या कार्बोकेटैन में rearrangement की possibility है तो इसमें कोई rearrangement की possibility नहीं है तो with respect to कार्बोकेटैन कार्बोकेटैन के respect में उस alpha hydrogen को remove करना होता है जिससे stable alkin बनती है alpha यह बना आपके पास यहाँ पे oxonium iron H2 बाहर हो गया और यह बन गया ठीक है अब इसमें सुनना यह alpha, यह alpha, यह alpha आपको उस alpha hydrogen को हटाना होता है जिससे stable alkin बनती हो तो यह दोनों तो सेम ही है तो यह इस H को हटाऊंगा H plus बाहर हो जाएगा और यह वाली alkin बन जाएगी तो A तो यह वाली है अब B देखो यह वाला क्या है bulky base क्योंकि यह वाला है O minus K plus यह bulky base है ठीक है remove less hindered beta hydrogen remove less hindered beta hydrogen with respect to halogen या फिर living group यह उस beta hydrogen को हटाएगा जो less hindered है ठीक है उसको उटाएगा जो less hindered है तो आप देखें यहाँ पे यह दिया हुआ है CH3 और यह C1 अब इसमें हम alpha beta decide करेंगे तो यह alpha यह beta यह beta यह beta यह beta यह 2 degree यह 2 degree और यह 1 degree तो यह वाली क्या है less hindered जहां bleed सबसे कम है तो यह वाली H यहाँ से यहाँ और यह CL क्या हो जाएगा बाहर तो यहाँ HCL बाहर हुआ और यहाँ जो बना CHP आंचो है तो B तो आया यह वाला और A आया है आपके पास यह वाला यह A है और यह भी है इसा option चेक करेंगे तो इसा option अपने पास पस्ट में है पस्ट दीजे correct आंचो एलिमिनेशन रेक्शन का एक्जामपल है एल किन बनाने का method है next फोर्दा गिवन रेक्शन BR2 और light तो कौन सी है pre-radical halogenation FRH और यहाँ रेक्शन होगी pre-radical halogenation reaction pre-radical halogenation reaction यहाँ पर होगी अब pre-radical halogenation reaction करनी है न तो यह कहाँ होगी तो reactivity of hydrogen SP3 यह वाला है और SP3 यह वाला है बट यह कौन सी पोशन है benzylic form stable radical यह stable radical यह stable radical बनेगा क्या क्या क्योंकि यह वाला जो है तो फिर BR यहाँ जाएगा और आशर जो आजाएगा वो यहाँ यह CN और यह 1-3 पर है तो यह और यह PR तो यह 1-2-3 पर होना चाहिए यह CN के रेस्पेक्ट में ओके समझ में आ गया तो यह सा अप्शन देखें यह सा अप्शन देखो 1-2-3 पर्फ इस करेक्ट आशर प्री रेडिकल हेलोजिनेशन का बेंजाइलिक रेक्टिवीटी उप हाइड्रोजन रेक्टिवीटी उप हाइड्रोजन सबसे पहले बेंजाइलिक हाइड्रोजन उसके बाद एलाइलिक हाइड्रोजन फिर 3 डिग्री हाइड्रोजन फिर 2 डिग्री हाइड्रोजन उसके बाद 1 डिग्री हाइड्रोजन यह वाला ओडर आएगा बेंजाइलिक हाइड्रोजन 3 degree, 2 degree और 1 degree hydrogen ये वाला order आएगा, किलियर, चलो, तो बेंजाइलिक भी मैंने करवा दिदी एक्षन, नेक्स देखते हैं, ये भी एक बहुत ही भेहतरिन क्यूशन है, इसको भी थोड़ा सा समझें, ये भी NCRT से ही बिलोंग करता है क्यूशन, पहले आपको N.A.N.S.2 दिया है, क्या करता है, HX को बाहर करता है, red hot iron tube, cyclic trimarization of alkyne, alkyne का cyclic trimarization करता है, तो ये दिया हुआ है न, CH3, CH, double bond, CH3, CH, double bond, CH, और ये BR, N.A.N.S.2, HBR को क्या कर देगा, बाहर कर देगा, ये HBR यहां से क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, क्या बन जाएगा, CH3, C, triple bond, CH, तो पहला region डालने पे तो ये बना, थोड़ा सा सही करके लिख देता हूँ, ये वाला बना, अब red hot iron tube ले लो, फिर यहां पे ये भी लिख सकता है, copper tube, तो ये cyclic trimarization, मतलब तीन मोल इसके cyclic form में जाएंगे, आपको ये इस पे एक reaction और आपको पता हो, तो ये तो आपको दी वी है यहां पे, प्रोपाइन, ऐसी टाइलीन भी जाता है, तो बेंजीन बनती है, तो मैं इसका cyclic trimarization करवा हूँ, तो दे वो के से करवाँगा, CH3, C triple bond, C और ये H, ठीक है, फिर यहां पे, ये C triple bond, C, CH3 और ये H, फिर यहां पे, इदर CH3 कर देते हैं, और इदर H कर देते हैं, तो यहां से, C triple bond, C, और ये CH3, और ये H, अब इसका trimarization कैसे होगा, तीनों लिख दी हैं मैंने, अब आप इसको देके trimarization कैसे होगा, ये इदर जाएगा, ये यहां जाएगा, और ये bond यहां जाएगा, तो क्या बना, C, CH3, यहां double bond हो गया, और ये C पे H जुड़ गया, यहां एक single bond आ गया, carbon और यहां double bond हो गया, ये carbon हो गया, इस पे H हो गया, और इस पे क्या लगा हुआ है, CH3, यहां ये carbon, यह गया, यहां एक bond आया, double bond, C, इस पे CH3 है, इस पे H है, और ये बन गया, this compound is formed, ये वाला compound बनेगा, अब इस compound को आप थोड़ा सा अच्छा करके लिख देंगे, तो कोई problem थोड़ी न होगी, सुन्दर करके लिख देते हैं, इसको भी proud भी लो की मेरे को बड़ा सुन्दर दिखाया है सरने, तो ये वाला compound बन गया आपके पास, अच्छा इस compound का नाम जो है ना, common name जो है ना, वो मैसी टाइलीन है, ये भी ध्यान रखना, मैसी टाइलीन, तो इसा option नजर आ रहा है कि आपको, आ रहा है, ये रहा, third is a correct answer, बोलो हां किना, समझ मा आगया, next question की बात करते हैं, ये एक simple सा reaction है, इसमें भी कोई बहुत ज़्यादा controversy नहीं है, देखो ये बेंजीन है, ठीक है, और पता है कि बेंजीन की characteristic reaction कौनची होती है, characteristics reaction of benzene and aromatic compound is aromatic electrophilic substitution, जिसको हम बार-बार लिखते हैं, ARC, ये वाली characteristics reaction होती है, aromatic electrophilic substitution, benzene and their derivative या benzene या aromatic compound की characteristics reaction होती है, इलक्ट्रोफाइल आपको generate करना होता है, और benzene पर attack करवाना होता है, जहाँ इलक्ट्रोफाइल अटेक करेगा, उसी carbon से वहाँ से H+, बाहर हो जाएगा, यदि benzene पर already group लगा हुआ है, तो plus R वाला group है, तो वह coming electrophil को और्थो पेरा पर जोड़ता है, और यदि withdrawing वाला group लगा हुआ है, minus R वाला लगा हुआ है, तो वह meta पर जोड़ता है, और simple है, तो कहीं भी चला जाएगा, तो simple है, अब यह double bond क्या है, और यहाँ से यह क्या देगा, H प्लस देगा, यह इधर से इधर जाएगा, और इस पे कौन जूड़ जाएगा, H प्लस जूड़ जाएगा, और NO2 और यह positive यहाँ कौन जूड़ गया, H, अब यह आपके पास क्या बन गया, यह आपका इलक्ट्रोफाइल बन गया और यह इलक्ट्रोफाइल अब रिंग पे क्या करेगा अटेक करेगा तो सिमेट्रिक है तो कहीं भी अटेक कर सकता है तो क्या बना अब इस कार्बोकेटैन में कोई रिरेंजमेंट की पोसिबिलिटी नहीं है क्योंकि यहाँ पे अगर positive ले आओगे तो यह electron withdrawing है और यह CH3 हो चुका है इसका minus R लग रहा है इसलिए कोई भी withdrawing इसमें नहीं होगी यह positive charge यहाँ आएगा इसके बाद यह ring पे attack कर जाएगा तो ring पे attack करेगा तो वहाँ से H plus बाहर हो जाएगा और finally वापस और यह positive मैंने यहाँ जोड़ दिया है यह देखो ऐसे यहाँ पे यहाँ पे जोड़ रहा हूं में इस जगे है यह लक्रोफाइल है और इसको मैंने यहाँ पे जोड़ दिया तो इधर तो CH3 हो गया और इधर NO2 हो गया और यह CS3 हो गया ठीक है और यह वाला आंस्वर फाइनल हो गया यह लोग शिम्पल सी रियक्शन एरोमेट्रिक इलक्रोफिलिक सब्सिट्यूशन पहले इलक्रोफाइल जनरेट करो उसके बाद रिंग पे अटेक करवादो ऐसा ओप्सन आपके पास कहीं है क्या तो यहाँ पे देखूँ तो इस पे यह CS3 CS3 NO2 फोर्थ इसका जाएगा जेमेन फेब 221 का क्यूशन है तो नेक्स्ट क्यूशन है अमारे पास क्या समझे एक कंपाउंट है में इसका प्रिप्रेशन करना है बहुत अचा क्यूशन है NCIT का इक क्यूशन है कंसेट वहीं से आया है क्यूशन का बट क्यूशन बहुत बहुत बहतरी नहीं क्योंकि पहले तो आपको कंपाउंट की इस्टेक्चर बनानी है उसके बाद रियक्शन के लिए रियेजेंट कौन सा काम में लोगे उसके बारे में मैं एक बात करता हूँ तो यहां पे देखो यह वाला कंपाउंट हो गया क्या बोला फोर ब्रोमो तू नाइट्रो और इथाइल इस कंपाउंट का आपको पोरमेशन करना है मिरे बाद समझे में हा रही है ओके इस कंपाउंट का आपको फोरमेशन करना है 1 number इसको दिया है, 2 number इसको दिया है, 3 number इसको दिया है, 4 number इसको दिया है, क्या ये numbering इस name को satisfy कर रही है, तो definitely satisfy कर रही है, ठीक है, ये product हमें बनाना है, और ये किस से बनाना है, बेंजीन से बनाना है, तो एक-एक option को check कर लेते हैं, बेंजीन, सबसे पहले आपको ये agent दिया ये वाला CH3COCL और ये ALCL3 ये CL गया इसका नाम है फ्रिडल क्राप्ट ऐसाईलेसन इस रियक्शन का नाम है फ्रिडल क्राप्ट ऐसाईलेसन ठीक है तो यहां पे ये ऐसाईल ग्रूप इस पे जुड़ जाएगा और पहला जो प्रोड़क्ट बनेगा न वो ये वाला बनेगा CO और ये CH3 ये एक्जामपल है एरोमेटिक इलक्ट्रोफिलिक सब्सीट्यूशन का थीक है उसके बाद BR2 और AL BR3 जैसा पस्त में दिया हुआ है तो यह अब यह कौन सा डारेक्टिव है यह मेटा डारेक्टिव है तो यहां से यह BR और यह BR यह गया और यह BR जाएगा कहां पे मेटा पे तो बन जाएगा यह वाला CO CH3 और यह BR है फिर HNO3, H2, SO4 नाइट्रेशन यह क्या करेगा यह नाइट्रेशन करेगा तो यह और तो पेरा डारेक्टिव है यह वाला और तो पेरा पोजिशन पे HNO3 और H2, SO4 इसकी और तो यहां जूर जाएगा मैं इस सिक्वेंस में जाना चाह रहा हूँ तो CO, CH3 और यह BR और यह NO2 यह यहां जोर दिया अब आपको दिया जेडन, जिंक और HCL तो यह बहुत काम करता है जेडन, HCL जो है ना यह एक तो CO ग्रूप को जो है ना वो CH2 में रिड्यूस करता है ठीक है और दूसरा NO2 ग्रूप को है ना यह NH2 में रिड्यूस करता है पता है ना जब हम नाइट्रेशन करवाते हैं SN प्लस HCL EP प्लस HCL ZN प्लस HCL NO2 ग्रूप को NH2 में रिड्यूस करता है तो यहां अब मैं जेसे ही ZN HCL डालूँगा यह NO2, NH2 में रिड्यूस हो जाएगा एसा तो हम्यारी पास है है नहीं तो पर्ष्ट ओप्सन नहीं आएगा बिल्कुल नहीं आएगा साथ यह लो खतम अब मैं सेगिंड को ट्राई करता हूँ सेगिंड में पहले यही दिया हुआ आपको CH3 COCL और यह ALCL3 यह गया यह अटेक हो गया और यह बन गया CO और यह CH3 इसके बाद जिंक अमलगम कंसेंट्रेट HCL दे दिया किलिमेंशन रिडिक्शन है क्या HCL यह कौन सा रिडिक्शन नाम है इसका किलिमेंशन रिडिक्शन यह इस CO को किस में करवर्ट कर देगा CH2 में कर देगा यह CH2 और यह CH3 अब BR2 ALBR3 दिया हुआ है तो यह और्थो पेरा डायरेक्टिव है तो अब आपको दिया हुआ है BR2 ALBR3 तो वापस BR किस की पोशन पर जाएगा पेरा पर जाएगा तो यहाँ पे यह CH2 यह E2 और यह BR अब आपको दिया HNO3 प्लस है H2 SO4 तो और तो पेरा डायरेक्टिव तो और तो खाली है पेरा तो खाली नहीं है तो यहाँ पे कौन जूड जाएगा NO2 और यह वाला कंपाउंट बन जाएगा इसकी और तो पेरा पे चला जाएगा यह वाला कंपाउंट बन जाएगा NO2 क्योंकि प्लस H लग रहा है ना इसका तो यहां इलक्ट्रोन डेंटिशी ज्यादा है तो यहां पे चला क्या तो इससे बन गया तो इसका मतलब क्या हुआ एक चीज समझो इसमें कि यदी में पहले यहां NO2 जोड की लग करा कि लास्ट में अगर सब आस या यहां अम चला गया तो यहां जोड दिया तो यह किस में चला जाएगा तो इसका मतलब आंसर जो जाएगा हो जाएगा second, second is correct answer, next question देखे, चलो, यह reaction भी बहुत अच्छी reaction है, the major product of the formal reaction, आपको यहां दिया हुआ है CO plus H2, आप इसको water gas बोल सकते हो, और यह RH catalyst दिया है, कई बार cobalt भी लिख देता है, या फिर cobalt का यह वाला complex भी लिख सकता है, यह भी लिख सकता है, इस reaction का नाम है hydroformylation, और reaction का नाम है hydroformylation, अगर आपको यह दे दिया H2O plus CO, तो इसका नाम है oxoprocess, या फिर hydrocarboxylation, hydro, या फिर carboxylation, इसका नाम है oxoprocess, या फिर carboxylation, hydrocarboxylation, तो यहा तो इस reagent hydroformylation क्या है, CO plus H2, इसमें तो एक तरफ CO जूड़ता है, और एक H जूड़ता है, addition होता है इनका, और ये देता हूँ, तो इसमें COH और H का क्या होता है, addition होता है, ये देता हूँ, तो इसमें H2O plus CO, CO H और H का addition होता है, आपके पास CHO और H का एडिशन, clear, all clear, तो यहाँ समझ में आ गया बात, आपको यहाँ H2 CO दिया है, catalyst क्या-क्या ले सकता है, यह भी मैं इन्फोर्मेंसी दे रहा हूँ, RH ले सकता है, कोबार ले सकता है, कोबाल का यह complex ले सकता है, यह catalyst है, आपको simple, अगर यह reagent दिया, तो एक double bond पर addition करवाना है, CHO और H का, अगर यह दिया हूँ है, तो COH और H का, यहाँ कार्बोक्सिली ग्रूप दिड़ेगा, इसलिए बोला hydrocarboxylation, hydroformylation, अब इसी concept पर हम जाते हैं, और cushion को solo करते हैं, देखो, यह देखो CH3, CH2, CH, double bond CH2, क्या जोड़ेगा, H and CHO, H इधर जोड़ा, CHO इधर जोड़ा, तो CH3, CH, CH, CHO, CH3, या फिर में दूसरा, वोई H and CHO, अब इसमें CHO उदर जोड़ा, तो इसमें H इधर जोड़ता हूँ, इसमें CHO इधर जोड़ता हूँ, CH3, CH, CH2, और यह CH, CH2, और यह CH, तो 50% यह बनेगा, 50% यह बनेगा, बहुत possibility है, दोनों तरप आप CHO जोड़ सकते हों, ऐसा option, बढ़ रहा है इसमें, 1, 2, 3, 4, 5 है, 1, 2, 3, 4, 5 है, तो यह तो नहीं आएगा, इसमें देखें, तो यहाँ double bond agent है, नहीं आएगा, इसमें 1, 2, 3, 4, 5 बन रहा है, यह वाला भी नहीं बनेगा, आन्फर जाएगा, थेड़, reaction का नाम है hydroformylation, next, यह reaction भी अच्छी reaction है, identify A in given chemical reaction है, chemical reaction दी भी है, इसमें आपको A को identify करना है, आपको पता है ना, कि यह दे सकता है, यहाँ पे, CR2, O3 यहाँ पे दे सकता है, ठीक है, reaction का नाम है, aromatization, cyclization, aromatization बोल दो, cyclization बोल दो, यहाँ फिर बोल दो, reforming, ठीक है, dehydrogenation भी होता है, आपको पता है कि यह reaction भरते हैं, मैं कि N-hexane लेते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, और 6, और यहाँ पे H लगावा है, यह N-hexane है, इसकी reaction CR2, O3 से करवाँ, यह MO2, O3 से करवाँ, हाई temperature लेना है, और हाई ही pressure लेना है, जो यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ से यह bond बनता है, यह bond बनता है, यहाँ वाला H और यहाँ वाला H यह बाहर हो जाते हैं, और यह वाला bond बन जाता है, तो पहले यह बनता है, फिर इसमें आ जाती है aromatization, H, H क्या हो जाते हैं, बाहर हो जाते हैं H2, H2, H2 और benzene बन जाता है, यह reaction पता है, उसी reaction का concept यहाँ पे चलेगा, इस concept पे और भी reaction आईगी आगे, इसी पे चलेगा, तो देखें आप इधर, समझ में आ गई, हमें इसको explain कर 1, 2, 3, 4, 5, 6, और एक यहाँ पे यह लगाया हो है, 1, 2, 3, यह 4, यह 5, फिर यह 6 और यह वाला, यह ही दिया हो है, यह 6 हो गया, यह 6 तो यहाँ से H, यह पहले H निकलेगी, और यह वाला bond इनके बीच बन जाएगा, तो पहले यह बन जाएगा, अब इसमें aromatization आ जाएगी, H, H, यह H बाहर हो जाएगा, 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 और फाइनली क्या बन जाएगा, तो लो, यह बाहरा, और तीज, correct answer, next, consider the following chemical reaction, यह अब एक reaction दीवे, तो यह तो अभी मैंने बताया था, red hot iron tube, ठीक है, यह वाला, क्यूसन तो मैंने अभी आपको बताया था, कि red hot iron tube, तो यहाँ पहले क्या बनेगा, इसमें, carbon, triple bond, carbon, carbon, triple bond, carbon, carbon, triple bond, carbon, अपन, H, H सपे लगा हुआ है, तो यह cyclic trimerization होगा, और बनेगा benzene, इसके बाद reaction करवाई है, CO plus HCL, और AL, CL3C, मेरे बाद समझना आप द्यान से, और पूचा है, कि the number of SP2, तो यह reaction है, यह reaction है, गाटरमान, कोच reaction, CO plus HCL, रेपीडली कर्वर्ट होते हैं, HCOCL में, और यह जो AL, CL3 है न, यह इसको हटाएगा, और यहां से यह वाला electrophile generate हो जाएगा, और यह जो electrophile है न, यह ring पे क्या कर जाएगा, अटेक कर जाएगा, और यहां बन जाएगा, CO H, अब पुचा है, SP2 कार्बन कितने हैं, फोर्मालेशन हुआ, गाटरमान, कोच reaction है, यह SP2, यह SP2, यह SP2, यह वाला SP2, यह वाला SP2, और एक यह SP2, मतलब कितने SP2 कार्बन है, तो आँच हुआ जाएगा, 007, 7 है, तीन तोवे, छेतोवे, एंजिन दिंग कही थे, एक LDL का ओर आगया, next, which one of the following कार्बनीर कंपाउंड केन नोट बी प्रिपेर्ड बाई एडिशन उप वाटर और अलकाइं, in the presence of HGSO4 and H2SO4, ठीक है, यहां यह वाला किशन है अपने पास, इस रियक्षन का नाम जो है, वो है, कुचेरोव रियक्षन, रियक्षन कैसे करवानी है, आपको जो भी एलकाइं दिया हुआ है, माल लो, एडिशन ओप वोटर, एलकाइं पर करवाते हो, तब कार्बोनील कंपाउंड बनता है, एलकीन पर करवाते हो, तो एलकोन बनता है, तो यहां यह रियक्षन करवानी है ना आपको, तो इसका एक सिंपल सा कंसेप्ट है, कि ट्रिपल बोन्ड है ना, अगर इधर इलक्टरोन डोनेटिंग ग्रूप लगा हुआ है, और यदि ट्रिपल बोन्ड पे इधर इलक्टरोन विड्रोइंग ग्रूप लगा हुआ है, डोनेटिंग लगा हुआ है, तो ओएच माइनस तरप जाएगा और विड्ड्रोइंग लगा हुआ है तो OH- इधर जाएगा फिर यहां से बनेगा इनोल पिर वो इनोल किसमें कनवर्ट होगा कि टो फोम में कनवर्ट होगा तो आप से यह बोला है कि कौन सा और सेम कार्बन का बनेगा कौन सा नहीं बनाया जा सकता यह पूचा है ठीक है एक चीज़ तुम्हें बतरता हूँ only CH2CO skeleton having ketone can be prepared इसमें है बनेगा इसमें भी है बनेगा कीटों की बात हो रही है ketone की अब इसको समझे इसका आगे भी कुछन आएगा यह concept है यह concept पूरा वह यह यह पूरा concept है कुछ रोड रियक्सन बोलते हैं इसको mechanism की यहां को जूरूत नहीं है मुझे बताने की अब मैं इसके यह बनाना है तो यह तीन कार्बन की इलकायल लेनी पड़ेगी यह लोग अब यह इलक्ट्रों डोनेटिंग है तो ओ एच और एच तो ओ एच इधर जाएगा और एच इधर जाएगा क्या बनेगा CH3OH डबल बोन्ड और यहां आजाएगा CH3 अब इसके बाद यह बन गया इनोल इनोल से यह कनवर्ट किसमें होगा कीटों में कनवर्ट होगा तो क्या बन रहा है CH3 COCH3 तो यह वाला LDL नहीं बनाया जा सकता है यह वाला नहीं बनेगा तो पस्ट LDL इसमें नही बनेगा बाकि सब बन जाएंगे यह इससे बन जाएगा यह वाला इससे बन जाएगा तो यह वाला इससे बन जाएगा इसमें ओच इधर अटेक करेगा इसमें ओच कि इधर भी अटेक करवा दो इसमें ओच इधर अटेक करेगा क्योंकि इसका इलक्रोनिक डोनेटिंग पा कार्बोनिल कंपाउंट इससे नहीं बनाया जा सकता कुछ रोग रियक्शन इंपोर्टेंट है बस की पोईंट को पकड़ के रखें इलक्ट्रोन डोनेटिंग की तरब ओवर चाठी करेगा next है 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 इलक्ट्रोफिलिक एडिशन रियक्शन है गया इधर से इधर गया है प्लस सला गया तो पहले क्या बना है कि यह बन गया कि अब क्या होगा one two है मिद्द सीप होगा कार्बोकेटान की छूही है तो रियरेंजमेंट की पोसिप्लिटी यह पोजिटिव अब इस पे को न टेपर जाएगा I minus क्या कर जाएगा I take कर जाएगा चेक करो चेक करो ऐसा option कहां आपको मिल रहा है that is correct answer ठीक है next यह देखो simple L can दिया है N L can और यहां से यह NCRT की reaction अभी यह एक कोई reaction डाला है और इसको LDID में convert किया है Oxidation किया है तो देखो इधर पहला reagent है na CH3CH2CH3 इसमें अगर मैं पहला reagent डालता हूँ copper और heat high pressure बनता है CH3CH2OH क्या बना एलकोहल तो यह तो नहीं आएगा दूसरा reagent डालता हूँ molybdenum oxide ठीक है और यही heat तो बनता है CH3CH2COH LDL यह आजाएगा तीसरा डालता हूँ magneze acetate MNOAC का whole twice MNOAC का whole twice तो यहाँ बनता है CH3CH2COH OH एक के साथ तीन reaction दीया है उससे alcohol बनेगा इससे aldehyde बनेगा इससे acid बनेगा potassium permagnate K1O4 कोई reaction नहीं होगी यहाँ reaction नहीं होगी तो हमें तो वह बताना है कि एक क्या होगा which reagent A is used for the following given conversion तो यह होगा molybadenum molybadenum oxide next the major product obtained the following reaction यह देखा आ गया ना वो ही है कुचेरोव reaction तो यहाँ NO2 का minus R लग रहा है इधर इसका plus R लग रहा है तो इधर जाएगा क्या OH और इधर जाएगा कौन H तो क्या बना NO2 यह ring CH double bond COH और यह ring और यह O CH3 अब यह inol से किसमे जाएगा कीटों में तो यह NO2 यह ring आ जाएगी CH2 C double bond O और यहाँ आ जाएगा O CH3 ऐसा देखो O CH3 की जरब तरप आपका CO group generate होना चाहिए तो ऐसा option अगर आप चेर करने जाओगे तो ऐसा option आपको यहाँ मिल रहा है तो third is correct answer क्योंकि यह electron withdrawing है और यह electron donating है तो अभी मैंने बोला था कि triple bond पे यह दी electron donating है तो OH इधर जाएगा withdrawing है तो opposite direction में चला जाएगा next यह bulky base है major product आपको बताना है reaction का bulky base क्या करता है remove less hindered beta hydrogen with respect to halogen या फिर मैंने क्या बोला था living group तो यह वाला living group है तो इसके respect में alpha, beta, beta यह वाली क्या है less hindered तो simple सा question चलेगा CH3, CH CH3, CH O, S, O O, CH3 और यह CH2H यह H बाहर निकलेगा यह यहां से हाँ और यह क्या हो जाएगा बाहर क्या बना CH3CH CH3CH double bone CH2 फिर क्या करवा रखा है oxidative ozonolysis oxidative ozonolysis उसके बाद करवा रखा है और oxidative ozonolysis में क्या हो रहा है यहां से तूटेगा यह भी किस में जाएगा COH में और यह भी किस में जाएगा COH में तो एक तरब तो बन जाएगा CH3CHCH3COH और एक तरब बन जाएगा HCOH यदि यहां zinc दे देता तो reductive ozonolysis होता LDAD बनता यह सा ओप्शन आप चेक करोगे CH3CH3COH तो फिर्ष्ट इच्ट इच्ट करेक्ट आंस्ट ओके next the major product of the following reaction वापस HBR आया कौन ची रिक्शन होगी भीया electrophilic addition reaction यह कौन ची रिक्शन electrophilic addition reaction इसमें तो electron जाएगे इधर से इधर और यहां कौन जाएगा H plus क्योंकि इसका क्या लग रहा है इसका लग रहा है plus I cut और इसमें इसका लग रहा है minus R तो यह इधर खीचेगा तो इसमें H जाएगा इधर तो पहले बनेगा यह वाला NO2 यहां positive और यहां H यहां positive और यहां H बैस दोनों पर करवा रखा है हमें नज़र आ रहा है अभी यहां BR minus इसमें यहां चला जाएगा और इसमें यहां चला जाएगा ऐसा option देखो check करो यह रहा second second is correct answer next the major product formed in the following reaction वो ही HBR है वापस से इलक्ट्रोफिलिक एडिशन आप देख सकते हो कितने क्यूशन आ रहे हैं CH2 double bond CH CHCH3 और यह CS3 HBR में से पहले take on करेगा H plus तो इसका क्या लगने वाला है plus I तो इलक्ट्रोन दूर जाएंगे और यह H plus का यहाँ take हो जाएगा क्या बनेगा CH3 CH positive CH CH3 अब क्या हो जाएगा 1,2 hydride shift हो जाएगा क्या यह इदर सी इदर जाएगा CH3 CH2 C positive CH3 और यह CS3 अब को न टेख कर जाएगा BR माइनस दिया हुआ है यह take कर जाएगा और finally यह बन जाएगा क्या यह लो ऐसा option चेक करने जाओगे तो ऐसा option CH के दो CH3 ऐसा option आपके पास आ रहा है यह वाला रहा 12345 12345 थाइड इसका correct answer जाएगा नेक्स्ट यह example है aromatic electric 2 इसको भी थोड़े सा देंगे अपने दो क्या है कि इए दिया वाहे खीक है यहां से नुक्लोफाइल जनरेट करेगा, इलक्टोफाइल जनरेट करेगा, और यह कौन सा डारेक्टिव है, और तो पेरा डारेक्टिव, यह यहां पर, एक्जामपल किसका है यह, एरोमेटिक, इलक्टोफिलिक सब्सिटुशन रियक्शन का, एक्जामपल किसका है, एरोमे पेरा ले लो या इसकी पेरा ले लो तो यह यहां पे क्या कर जाएगा अटेक कर जाएगा तो क्या बना पहले यह बना आप जहां से देखना है कि एक चीज को यह CH3 एजीट है यह एजीट है इदर से जुड़ गया है यह CO फिर यह CH2 फिर यह CH2 फिर यह CO और इदर आपके पा O, A, L इदर हो जाएगा O, H अब बोलोगी सर, O, H कैसे हो गया? यह समझ भी नहीं है क्योंकि इदर चे जब टूटा ना तो यह ऐसी टूटा था C, double bond O यह positive फिर यह CH2 यह एक नमबर, दो नमबर, एक नमबर, दो नमबर फिर यह C, double bond O O, O- शोड़ी, O- नहीं यहाँ पे O A, L, C, L 3, माइनस अब जब यह attack करेगा ना रिंग पे तो वहाँ से कोन बाहर होती है? H प्लस बाहर होती है क्या? वह H प्लस यहाँ जाएगी और इसको बाहर करके यहाँ क्या जनरेट कर देगी? यहाँ पे H ग्रूप लग जाएगा O, H तो मैंने O, H लगा दिया फिर क्या दिया? Zinc, Amalgam, Concentrate, HCl कौन सा हो गया? Kilimension Reduction ठीक है? कौन सा हो गया? Kilimension Reduction और यह CO group Reduce हो जाएगा यह Carbocslic acid को नहीं करता है Reduce इसको Reduce करता है किस में Reduce हो जाएगा? CH2 में तो यह बन जाएगा उसके बाद क्या दिया हुआ है? H3, PO4 यह क्या करता है? यह इस OH को हटा लेगा और यहाँ positive इस portion पे क्या कर जाएगा? Attack कर जाएगा और फाइनली यह वाला बन जाएगा ऐसा option चेक कर लो यह तो बना आपके पास A ऐसा A यहाँ है यह रह B यह नहीं है A यह है B यह है यह वाला है B जेखो C A जो बना वो यह वाला बना B यह वाला बना एक CS2 तो चला गया बाकि यह Second is correct answer यह भी एक simple equation है कोई बहुत ज़्यादा controversy नहीं है क्योंकि इतना concept restriction पर सीख चुकी है Base है यह कौन सी hydrogen है Acidic hydrogen है ठीक है इस acidic hydrogen को यह क्या कर लेगा Remove कर लेगा Li plus NH2 minus तो पहले बनेगा HC triple bond C minus Li plus अब यह क्या बन गया Nucleophile बन गया इसकी reaction करवानी है आपको इस से CH3 CH CH3 CH3 और यहां आपको आके दिया है CHBR तो यह जो है न यहां से attack करेगा इस BR को क्या करतेगा वहां reaction कोन सी हो जाएगी Ascent अब आपके पास finally बन गया है यह वाला CH3 CH ठीक है उदर से क्या दुड़ गया C triple bond CH इदर ओर अल्रेडी क्या दुड़ा हुआ है CH और CH3 का whole to H अब वापस क्या दिया हुआ है कुछ रहू reaction addition of H2O addition of H2O अब देखो इदर addition of H2O होगा तो वही reaction आ गही न क्योंकि यह क्या दिया हुआ आपको HG plus 2 और H plus वही reaction है अब बताओ कि इदर करवा हूँ इदर electron donating group लगावा है तो इदर कौन जाएगा OH और इदर कौन जाएगा H CH3 और यहां पे C double wound O और यह CH3 उसके बाद दिया हुआ आपको NABH4 अब मुझे इसको देखो मिटाना पड़ेगा यह समझ में आ गया है यह केसे निकाल के लाया यह तो इसके तो बार-बार इसके एक्जांपल आ रहे हैं अपने पास तो यह तो समझ में आ गया होगा है यह पाइनल पर अब इसकी रिएक्शन करानिया NABH4 है तो जब वो रिएक्शन कैसे होई है NABH4 है तो यह रिडूशिंग एजेंट है कीटोन को किस में रिडूश करेगा एलकोल में तो क्या बन जाएगा CH3CH उसके बाद यह CH CH3 का होल टो आइच CHOH और यह CH3 उसके बाद concentrate as to support heat H plus heat elimination कौन सी रिएक्शन होगी E1 तो पहले H plus attack करेगा यह यहां से यहां बाहर हो जाएगा क्या बन जाएगा यह बन जाएगा क्या CH3CH CH3CHCHCH3 यह CH3 और यह CH positive CH3 अब क्या हो जाएगा 1,2 hydrate shift हो जाएगा क्या यह इधर आ जाएगा क्या और यह बन जाएगा क्या CH3CCHCH3C positive CHCH3 का whole twice और यहां यह CH2 और यह CH3 अब मैंने क्या बोला था कि कार्बोकेटन बनने के बाद कार्बोकेटन के रस्पेक्ट में उस बीटा अलफा एडिजन को हटानी है जिससे stable alkin बनती है तो देखो आप इधर alpha, alpha, alpha तो यह जो H है यह वाली H इस H को यहां से आटा दो और यहां alkin बन जाएगी तो finally जो आँसरा है ना CH3 यह double bond C यह CH3, यह CH3 और इधर आपके पास ET यह आँसरा जगा है इसको मैंने ET करके दिखा दिया है ऐसा option चेक कर लो एक बार कहीं नज़रा रहा है क्या तो इसा option पूरे compound में एक ही है सब में terminal लगा हूँ है यह वाला answer आ जाएगा second is correct answer लंबा question है अच्छा question था मतलब इसमें आपसे acidity character भी पूछ लिया substitution भी पूछ लिया addition भी पूछ लिया reduction भी पूछ लिया elimination भी पूछ लिया next when neopentile alcohol is heated with an acid it slowly converts into an 85-115 mixer of alkins A and B respectively what are these alkins तो देखो neopentile alcohol क्या है तो यहाँ neopentile alcohol है CH3 CH3 or CH3 CH2 OH this is neopentile alcohol acidic medium दिया वाँ आपको heated with H plus or heat तो वही elimination कौण ची दियक्षन से via E1 पहले यह बाहर होगा और क्या बनेगा CH3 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 और यह CH2 इसके बाद वन टू क्या हो जाएगा मिथाइल सिप्ट हो जाएगा यह बन जाएगा क्या CH3 और यह पोजिटिव यह CH3 और यह CH और यह CH3 है अब इससे दो अलकीन बन सकती है क्योंकि यह अलफा और यह अलफा इस अलफा से क्या बनेगा मेजर क्योंकि स्टेबल अलकीन और इधर से क्या बनेगा माइनर लेश इस्टेबल अलकीन तो अगर मैं इस H को हटाऊं तो मेरे पास बना CH2 डबल बॉन्ड CCH3 CH और यह CH3 और यदि मैं इस H को हटाऊं तो यहां से मेजर बनने वाला है CH3 CH3 डबल बॉन्ड CH CH3 यह बनने वाला है तो यह वाला तो बनेगा 15% और यह वाला बनेगा 85% ऐसा option अगर हम CH करने जाएंगे तो ऐसा option अपने को कहां मिल रहा है एक तरफ इथाईल लगावा है एक तरफ मिथाईल लगावा है इथाईल मिथाईल CH3 और आंसर जाएगा और जाएगा तरफ तरफ इसका correct आंसर होगा जाएगा जाएगा